फिर एक बार आप सबका स्वागत है और आज के इस video में हम बात करने वाले हैं fastcash app के बारे में, fastcash app Se Loan Kaise Le, और हम ये भी देखेंगे fastcash app real है या फेक है, कैसे पता करें। सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन प्रेस करके ऑल वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर ले, जिससे कि हमारे चैनल पर जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको इसे प्ले स्टोर से इंस्टॉल करना है, उसके बाद आपको इसे ओपन करना होगा। तो हम इसे ओपन कर लेते हैं। उसके बाद आपको इसमें रजिस्टर करना होगा अपना मोबाइल नंबर। आप इसमें ओटीपी लॉगिन भी कर सकते हैं या पासवर्ड लॉगिन कर सकते हैं। तो इसमें आपको सबसे पहले मोबाइल नंबर रजिस्टर कर लेना है। उसके बाद आपको इस एप्लीकेशन में कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आएगा। इसमें आप दस हज़ार तक का लोन ले सकते हैं। लोन के लिए अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपसे आपका जो इन्फॉर्मेशन है वो मांगा जाएगा, जो भी डॉक्यूमेंट मांगा जाएगा उन सबको आपको इसमें सबमिट कर देना है। उसके बाद आपका इसमें रिव्यू के लिए चला जाएगा और अगर आपका इस एप्लीकेशन में अप्रूवल हो जाता है तो आपको इस एप्लीकेशन के तरफ से लोन मिल जाएगा। लेकिन अगर एप्लीकेशन फेक हो तो आपके साथ फ्रॉड हो सकता है। आपने जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड किया है उन सब का यूज करके आपको ब्लैकमेल किया जा सकता है। इसलिए किसी भी एप्लीकेशन में लोन के लिए अप्लाई करने से पहले आपको उस एप्लीकेशन के बारे में अच्छे से जान लेना है कि एप्लीकेशन रियल है या फेक है। उसके लिए मैं आपको बतलाता हूं आप किस तरह से पता कर सकते हैं कि एप्लीकेशन रियल है या फेक है। तो अभी इस एप्लीकेशन को हम बैक कर देंगे। उसके बाद प्ले स्टोर को आपको ओपन करना है और यहाँ पर एप्लीकेशन को सर्च करना है। उसके बाद आपको इस तरह से स्लाइड करना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा रेटिंग्स एंड रिव्यूज़। तो यहाँ पर रेटिंग देख लेना है और जो रिव्यूज़ है, जिन लोगों ने इस एप्लीकेशन को यूज किया है उनका रिव्यूज़ आपको यहाँ पर पढ़ लेना है। इन सबको आप अच्छे से पढ़ लेते हैं तो आपको समझ में आ जाएगा एप्लीकेशन रियल है या फेक है। इस तरह से आप किसी भी फ्रॉड एप्लीकेशन में लोन के लिए अप्लाई करने से बच जाएंगे। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय, thank you.